subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक इन्फ्यूज़न के बारे में जानेंगे जो कि है dextrose 25%, जिसे हम डी पच्चीस परसेंट के नाम से भी जानते हैं, और ये ज़्यादातर आपको 100 एम एल की प्लास्टिक बोतल में देखने के लिए मिलता है। इसके पूरी डिटेल हम इस वीडियो में जानेंगे, जैसे कि यह कितने रुपए में आपको मिल जाती है, कौन-कौन वो व्यक्ति है जिसे ये नहीं लगा जा सकता है, कॉन्ट्राइंडिकेटेड है, किन-किन स्थितियों में इसको लगाया जाता है, साथ ही इसके साइड इफेक्ट के बारे में और कितनी मात्रा में इसको लगाया जाता है, ये सभी बातें और इसके अलावा भी कई अन्य महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में हम जानेंगे। इस वीडियो को अंत तक देखें। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। Dextrose infusion 5%, 10%, 25% तथा 50% की अलग अलग strength में अवेलेबल है। यहाँ पे हम dextrose 25% के बारे में डिटेल जान रहे हैं, जिसे हम d25 भी कहते हैं। इसकी अलग अलग packaging अवेलेबल है, जैसे कि 100 एम एल, दो सौ पचास एम एल तथा 500 एम एल। लेकिन इसकी जो 100 एम एल की packaging है बहुत ही ज़्यादा यूज़ में ली जाती है, 500 एम एल की बहुत कम प्रयोग में ली जाती है। अगर बात करें इसके Price के बारे में, जो 100 एम एल की बोतल packaging है ये आपको 13 रुपये से लगाकर 18 रुपये की एम आर पी मिल जाती है। लेकिन जो 500 एम एल की बोतल है थोड़ी महंगी है, 25 रुपये से 30 रुपये में आपको मिलती है। इसके यूजेस को जानने से पहले हम जान लेते हैं वह कौन-कौन व्यक्ति जिन्हें यह नहीं लगाया जा सकता, उनमें कॉन्ट्राइंडिकेटेड है। उसमें सबसे पहले वह व्यक्ति है जिसको डायबिटीज़ है, मधुमेह का कोई रोगी है, इसके अलावा ब्लड में जिसके पोटेशियम की कमी हो, साथ ही ब्रीथिंग रिलेटेड समस्या किसी व्यक्ति को हो, लीवर की या किडनी की सीवियर डिजीज व्यक्ति को हो, या कोई व्यक्ति हो जो शर्करा के फूड, जो शर्करा का खाना है उससे एलर्जी को, किसी व्यक्ति को रेगुलर ब्लड ट्रांसफ्यूज़न किया जा रहा हो, मतलब उसे कोई ऐसी बीमारी जिससे हफ्ते में या महीने में, 6 महीने में बार बार ब्लड चढ़ाना पड़ता है, तो उसे भी यह नहीं दिया जा सकता। साथ ही कोई प्रेग्नेंट महिला, जो गर्भवती महिला हो, उन्हें भी यह नहीं दिया जा सकता। या इन सभी स्थिति से आप परेशान हैं तो अपने डॉक्टर को जोर से बताएं, जिससे कि आपको d25 नहीं लगा के कोई और दूसरा इन्फ्यूजन लगाया जा सके, किसी समस्या का सामना नहीं करना पड़े। अब जानते हैं इसके यूजेस के बारे में, क्या क्या इसके यूजेस होते हैं, किन कंडीशन में इसका प्रयोग लिया जाता है। जैसा कि अब dextrose injection है तो इसका मुख्यतः प्रयोग हाइपोग्लाइसीमिया कंडीशन में किया जाता है। यह वह स्थिति है जिसमें व्यक्ति के ब्लड में शुगर का लेवल कम हो जाता है, जिस कारण से व्यक्ति का शरीर हिलने लग जाता है, उसे कंफ्यूजन की स्थिति होती है, बहुत ज़्यादा उसको कमजोरी लगती है, साथ ही चक्कर भी आने लगता है। इस इस स्थिति को हम हाइपोग्लाइसीमिया कहते हैं। इस समय d25 लगाकर पेशेंट को ठीक किया जाता है। इसके अलावा किसी व्यक्ति को अगर इंसुलिन शॉर्ट की समस्या हुई, यह वह स्थिति है जिस समय जो मधुमेह का रोगी है रेगुलर इंसुलिन या एंटी डायबिटिक medicine लेता है, लेकिन किसी दिन वो इंसुलिन की डोज ले ली है या एंटी डायबिटिक दवा की डोज ले ली है, लेकिन खाना खाना भूल गया है। जब खाना खाना भूल जाता है उसका ब्लड शुगर लेवल बिल्कुल कम हो जाता है। उस समय जब dextrose 25 लगाया जाता है तो उसका ब्लड शुगर नॉर्मल तक आ जाता है। इसी को हम इंसुलिन शॉर्ट कहते हैं। और इसका अगला जो यूज है जिसके बारे में आपने थंबनेल में देखा था वो है जब व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा शराब पी लेता है तो उस समय भी ये बहुत फायदेमंद होती है। जब व्यक्ति बहुत ज़्यादा शराब पी लेता है तो उसके शरीर में ब्लड शुगर की कमी हो जाती है, जिस कारण से व्यक्ति निश्चेतन की स्थिति में चला जाता है। और जब d25 उस व्यक्ति को लगाई जाती है तो ब्लड शुगर वापस नॉर्मल तक आ जाता है, जिससे कि वो चेतन की अवस्था में आ जाता है, कॉन्शियस हो जाता है। इसी कारण से जब व्यक्ति बहुत ज़्यादा शराब पी के हॉस्पिटल में जाता है तो इमरजेंसी में उसे तुरंत ही d25 लगाई जाती है, साथ में कई बार पेंटाप्रोजोल injection भी आईवी लगाया जाता है। और दोस्तों हो सकता है जो मैंने यूजेस बताएं, इसके अलावा भी किसी भी ऐसी स्थिति में जिसमें बॉडी में ब्लड शुगर की कमी हो गई हो, डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार प्रयोग ले। हो सकता है कई बार पोस्ट ऑपरेटिव या प्री ऑपरेटिव भी या ड्यूरिंग ऑपरेशन भी इसका प्रयोग ले। अब बढ़ते हैं इसके साइड इफेक्ट की तरफ। यदि किसी व्यक्ति को इसके साइड इफेक्ट होते हैं तो वो क्या-क्या हो सकते हैं। कॉमनली इसका साइड इफेक्ट नहीं देखा गया। यदि जो कॉन्ट्रा इंडिकेटेड व्यक्ति है जिनके बारे में पहले जाना था उन्हें नहीं लगाया जाए तो उनका साइड इफेक्ट नहीं होता है। फिर भी जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को जिस जगह पे injection लगा है एलर्जिक रिएक्शन हो सकती है, खुजली होना, रेडनेस होना, हाइव्स, रेशेस होना, ये समस्या हो सकती है। व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल अचानक से बढ़ सकता है, पेट में व्यक्ति को दर्द हो सकता है और ब्रीथिंग संबंधी कुछ समस्या हो सकती है। ये या इसके अलावा कोई दूसरे अनवांटेड इफेक्ट मिले तो तुरंत ही अपने डॉक्टर से मिले। अब वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं इसकी डोज क्या रहती है, इस injection को कैसे लगाया जा सकता है, साथ ही इसकी रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या है। अगर रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो जैसा कि सभी इन्फ्यूज़न की जो रूट होती है आईवी इंट्रावीनस ही होती है, क्योंकि जो आईएम लगाया जाता है मैक्सिमम 5 एमएल लगाया जाता है, जो इन्फ्यूज़न होते हैं 100 और तथा उसके ज़्यादा एमएल के होते हैं। साथ ही दोस्तों इसके अलावा जो दूसरे इन्फ्यूज़न है जैसे R L, N S, D twenty, D five percent, D N S, इन सभी के बारे में मैंने अलग से वीडियो बनाई, यदि आप देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन में तथा एंड स्क्रीन पर आपको इसका लिंक मिल जाएगा। कितनी मात्रा में व्यक्ति को लगाई जाती है, जो एडल्ट व्यक्ति है उसको एक बोतल जो 100 ml की वो लगाने पे उसको काफ़ी हद तक रिलीफ मिल जाता है। अगर उससे फ़ायदा नहीं हो तो दो बोतल भी लगाई जा सकती है। सामान्यतः एक ही दिन लगाते हैं, लेकिन आवश्यकता होने पर 3 दिन से लगाकर 5 दिन भी इसको रेगुलर लगाया जा सकता है। और साथ में इसके कई बार मल्टीविटामिन injection या कोई जैसे शराबी व्यक्ति की हमने बात की थी, ऐसा हो अनकॉन्शियस पेशेंट आए उसको पेंटाप्राजोल injection साथ में दिया जा सकता है, मेटोक्लोप्रामाइड रेगुलर injection साथ दिया जा सकता है। इस तरह से साथ में थेरेपी देके कंप्लीट ट्रीटमेंट बना के डॉक्टर द्वारा दिया जा सकता है। और इस injection का प्रयोग बच्चों से लगाकर बुजुर्गों में सभी में किया जा सकता है, लेकिन डोज का एडजस्टमेंट डॉक्टर द्वारा किया जाता है। यहाँ पर फिर से एक बात कहना चाहूँगा, यदि कोई प्रेग्नेंट वुमन है उसे ये इन्फ्यूजन नहीं लगाए। और दोस्तों इसी के साथ कंप्लीट डिटेल मैंने d25 के बारे में बता दी। उम्मीद करता हूँ आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी और वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए जो इसको लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको share करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को subscribe नहीं किया हो तो नीचे दिए गए बटन को दबाकर जो उसे subscribe कर दें और जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं, जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन मिल सके, मेरे सभी वीडियो आप मुफ्त में देख सकें। आप तो अपने दोस्त mohit dadhich के साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.